Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो चल रही है क्लास KVS 2023, ओके, केंद्रीय विद्यालय संगठन 2023 का PGT post graduate teacher vacancy के लिए जो पेपर हुआ था उसका हम हिंदी वाला पार्ट आपके लिए लेकर के आए हैं। ओके, ये जो पेपर है ये एटीन्थ ऑफ फरवरी को हुआ था और अब हम आपके लिए करा रहे हैं इसका कंप्लीट सोल्यूशन हिंदी का। इसके पहले हम इंग्लिश का सोल्यूशन करा चुके हैं, तो चैनल में जो बच्चे जुड़ चुके हैं वो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन जो पहला आया था वो गद्यांश पर, अपठित गद्यांश पर बेस्ड था। वो क्या कह रहा है, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर उस पर आधारित प्रश्न का प्रश्न उस पर आधारित प्रश्न का सही उत्तर दीजिए। वर्तमान समय में विज्ञापन का विशेष महत्व है। उपभोक्ता वर्ग एक बहुत उपभोक्ता वर्ग के एक बहुत बड़े वर्ग में किसी उत्पाद को खरीदने के पहले खरीदने से पहले विज्ञापन द्वारा उसके बारे में जानकारी प्राप्त करने की प्रवृत्ति रही है। विज्ञापन से उत्पाद को उसके उपयुक्त उपभोक्ता तक पहुंचाने में सहायता मिलती है। भारत ही नहीं संपूर्ण विश्व में विज्ञापन एजेंसियों का बहुत बड़ा तंत्र सक्रिय है। विज्ञापन एजेंसियों के कार्यालय अधिकतर महानतम महानगरों में हैं। दूर दराज के क्षेत्रों में भी रेडियो, टेलीविजन और समाचार पत्रों के माध्यम से विज्ञापन पहुंच रहे हैं। चलिए अगला देखिए सवाल जो है सबसे पहला क्या है, उपभोक्ता वर्ग। तो ये जनरल हिंदी का पेपर मैं पहले आपको बता दूं। तो पहला क्वेश्चन है कि उपभोक्ता वर्ग में विज्ञापन से संबद्ध किस तरह की प्रवृत्ति रही है। ओके, तो उपभोक्ता वर्ग में विज्ञापन से संबद्ध किस प्रवृत्ति रही है, उत्पाद को खरीदने से पहले उसका विज्ञापन देखने की, विज्ञापन द्वारा उसके बारे में जानकारी प्राप्त करने की, ओके, विज्ञानप द्वारा खरीदने की, तो ये तो खैर है ही नहीं है। विज्ञापन देखने और उसका आनंद लेने की, ये भी नहीं है, दो ऑप्शन तो नहीं है, ये दो, दो थोड़े संबंधित दिख रहे हैं। अब आप इसको क्वेश्चन को देखिए, है ना, विज्ञापन द्वारा उसके द्वारा जानकारी प्राप्त करने की, ये लिखा हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, उसके द्वारा जानकारी प्राप्त करने की, तो इसका करेक्ट आंसर है टू, बिल्कुल सही, और गिवन भी आंसर टू है। अगला देखिए, ये क्वेश्चन तो वही है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है विज्ञापन सहायक होते हैं नौकरी दिलाने में, उत्पाद को उपयोग उपयुक्त उपभोक्ता तक पहुंचाने में, तो बिल्कुल सही है, उत्पाद को उसके उपयुक्त उपभोक्ता तक पहुंचाने में, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर टू ही होगा। ओके, आंसर भी टू दिया गया है और करेक्ट आंसर भी इसका टू है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का टू है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, क्वेश्चन वही है और कह रहा है विज्ञापन एजेंसियों का तंत्र कहां तक फैला हुआ है। तो देखिए विज्ञापन एजेंसियों का तंत्र जो है कहां तक फैला हुआ है, दूर दराज के क्षेत्रों में भी है ना, बहुत बड़ा तंत्र भारत ही नहीं संपूर्ण विश्व में। तो यहाँ पर विश्व लिखा हुआ है, शहर, महानगर, राजधानी, संपूर्ण विश्व। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा? चार आंसर होगा, संपूर्ण विश्व, जो कि बिल्कुल सही है। अगला देखिए, दूर दराज के क्षेत्र में विज्ञापन पहुँचाने में निम्नलिखित कौन सा सहायक नहीं है? तो इसमें जो आपको दिया गया है उनको देखो, रेडियो दिया है, टेलीविजन दिया है, समाचार पत्र दिया है, परंतु इंटरनेट नहीं दिया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर वन होना चाहिए। ओके, करेक्ट आंसर वन है, फोर्टीन का सही भी है वन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्न में से असंगत युग्म है। आपको बताना है असंगत मतलब कौन सा सही नहीं है, है ना। तो आ, उपयुक्त का अनुपयुक्त, तो ये तो सही लग रहा है, सक्रिय का निष्क्रिय ये भी सही लग रहा है, अधिकतर का कमतर ये भी सही लग रहा है, पूर्ण का संपूर्ण जो होता है वो असंगत युग्म है। तो इसका करेक्ट आंसर 15 का क्या होगा? फोर होगा, क्योंकि पूर्ण का अपूर्ण होता है, संपूर्ण नहीं होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 16। ओके, असंगत युग्म है, आपको बताना है कि कौन सा सही नहीं है। वर्ष में एक बार होने वाला वार्षिक होता है, सप्ताह में एक बार होने वाला साप्ताहिक होता है, माह में एक बार होने वाला मासिक होता है, ना कि माहिक, और पंद्रह दिन में एक बार होने वाला क्या होता है? पाक्षिक। बिल्कुल सही बात है, आपने सुना होगा कृष्ण पक्ष, शुक्ल पक्ष, शुक्ल पक्ष, तो ये पाक्षिक होता है, पंद्रह दिन में एक बार होने वाला। तो करेक्ट आंसर इसका होगा, जो गलत है उस पर पूछा असंगत यानी कि सही नहीं है, करेक्ट आंसर होगा फोर। तो इसका करेक्ट आंसर फोर है, सिक्सटीन का करेक्ट आंसर फोर, पूरे मार्क्स। चलिए ये भी तो सही था ना, इस पे भी वन मार्क्स। ओके, अब देखिए तो अगला क्वेश्चन है, इनमें से तत्सम शब्द कौन सा नहीं है? तो तत्सम आपको पता है ना, जो संस्कृत रूप में शब्द होते हैं उनको हम तत्सम बोलते हैं। तो देख के आप पहचान जाएँगे कि कौन सा शब्द यहाँ पे तत्सम नहीं है। क्वेश्चन नंबर चल रहा आपका सेवनटीन। ओके, तो देखिए आपके पास अग्नि तत्सम है, स्वामी भी तत्सम है, वायु भी तत्सम है, मगर जो पांख शब्द है वो तत्सम नहीं है। तो करेक्ट आंसर इसका थ्री भी दिया है। ओके, वन मार्क्स। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, अश्व शब्द का पर्यायवाची आपको बताना है। तो अश्व का पर्यायवाची कौन सा होता है? है, है होता है अश्व का। ओके, है होता है, तुरंग होता है, बाज होता है, है ना, बाजी। तो इसमें करेक्ट आंसर जो है, है मैच कर रहा है, तो है जो होगा अश्व का सही पर्यायवाची होगा। क्वेश्चन नंबर 18 का वन। ओके, तो इस तरीके से ये हो गया 18। चलिए अब क्वेश्चन पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19। 19 क्वेश्चन में पूछा गया है कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो सर्वनाम के छह भेद हुआ करते हैं। क्वेश्चन का आंसर फोर होना चाहिए, गिवन भी फोर है, करेक्ट आंसर वन मार्क्स। मनोभाव का संधि विच्छेद बताना है, तो मनोभाव आपको पता होगा कौन सी संधि होती है, इसमें विसर्ग संधि होती है मनोभाव में, तो मनोभाव का करेक्ट आंसर होगा मन धन भाव, विसर्ग संधि, एक मार्क्स। तो ये है हमारा हिंदी का प्रश्न पत्र जिसमें कि इस तरीके के सवाल आए हुए हैं। ओके, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।